Guys, welcome to CMC IT program YouTube channel. दोस्तों आज के इस अध्याय में हम सीखने वाले हैं टैली ईआरपी 9 में किसी भी स्टॉक आइटम, कैटेगरी, यूनिट और ग्रुप या लेजर को डिलीट करना। दोस्तों बहुत ही बेसिक्स वीडियो है। इसमें हम अगर कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, तो जब भी हम कोई भी लेजर बनाते हैं या आइटम बनाते हैं या ग्रुप बनाते हैं, कोई भी बनाते हैं, तो क्या होता है जब वो यूज में नहीं होता है तो उसे हमें क्या करना होता है, सिस्टम से रिमूव करना होता है या फिर डिलीट करना होता है। तो चलिए इस ट्यूटोरियल में हम जानते हैं कि हम किस तरह किसी भी आइटम को, यूनिट को और ग्रुप को या कोई भी लेजर को हम आसानी से हम डिलीट करते हैं। दोस्तों इससे पहले की ट्यूटोरियल में जो किसी भी ग्रुप को हमें डिलीट करना होता था तो हम क्या करते थे, अल्टरेशन करके अल्टर ऑप्शन में ग्रुप अल्टरेशन में जाते थे और वहाँ पे हम क्या अल्ट डी करके हम डिलीट करते थे। या फिर कोई भी आइटम में या यूनिट में अगर हम हमें डिलीट करना होता था तो हम क्या करते थे, वहाँ पे हमें क्रिएट आइटम में या फिर क्रिएट यूनिट में जाकर के हमें अल्ट अल्टर में जाके डिलीट करना होता था। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, तो कुछ ज़्यादा टाइम लग सकता है या हम इसमें लॉन्ग टाइम लग सकता है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, हम सेम प्लेटफॉर्म में हम क्विकली इजीली किसी भी आइटम, यूनिट और ग्रुप को हम आसानी से हम किस तरह हम डिलीट करेंगे और तो डिटेल में जानते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं गेटवे ऑफ टैली है। यहाँ पे अगर इस तरह का प्लेटफॉर्म नहीं है विंडो, तो ये अगर आप कभी-कभी इस तरह भी पा सकते हैं। तो यहाँ पे कंपनी इन्फो, तो हमें डायरेक्टली एस्केप प्रेस करना होगा, उसके बाद गेटवे ऑफ टैली यहाँ पे मौजूद हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो है यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है। यहाँ पे आपको क्या करना होगा, डिस्प्ले में जाकर के जब भी इंटर डालेंगे तो यहाँ पे डिस्प्ले मेनू अपीयर्स होगा और यहाँ पे हमें क्या करना है दोस्तों, तो list of accounts, list of account में क्लिक करना है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये टैली ईआरपी 9 में एक अलग सा इंटरफेस अपीयर्स है और यहाँ पे जो राइट साइड में आप देख सकते हैं कि ग्रुप है, करेंसीज है, स्टॉक ग्रुप है, स्टॉक कैटेगरी है, आइटम है, यूनिट्स है, गोडाउन्स है, जितने सारे दिए हुए हैं सबको हम क्या कर सकते हैं, एक एक करके डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जी जो है ये अंडरलाइन किया गया है, ई को अंडरलाइन किया गया है। इससे ये जाहिर होता है कि अगर हम कंट्रोल प्रेस करके अगर यहाँ पे टी का अंडरलाइन है, कंट्रोल प्रेस करके टी करते हैं तो क्या होगा, स्टॉक ग्रुप यहाँ पे मौजूद हो जाएगा और लिस्ट ऑफ स्टॉक ग्रुप यहाँ पे डिस्प्ले होगा। इसी तरह दोस्तों कंट्रोल प्लस अगर हम के करते हैं तो क्या होगा, जितने स्टॉक आइटम्स हैं सब स्टॉक कैटेगरी यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आइटम कैटेगरी मौजूद होगा। दोस्तों कंट्रोल प्लस जब भी हम आई करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं जिस ग्रुप में जो जो आइटम्स हैं सब मौजूद यहाँ पे हुआ है। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह हम क्या कर सकते हैं, तो जो ऑप्शंस हैं सिलेक्शन कर सकते हैं। अब यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्विट है, अल्टर है और डिलीट है। जो भी हमें डिलीट करना है तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे और डिलीट में प्रेस करने के बाद क्या होगा, डिलीट आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टॉक आइटम में ये जो है यहाँ पे शो अनयूज्ड, यहाँ पे जब भी क्लिक करेंगे तो अनयूज्ड जो आइटम्स है यहाँ पे यहाँ से हम डिलीट कर सकते हैं। और जब भी शो ऑल करेंगे तो यहाँ पे जितने सारे जो है आइटम्स है सब शो हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम लेज़र को डिलीट करते हैं। यहाँ पे लेज़र में जब भी हम क्लिक करेंगे तो इस तरह का जितने लेजर्स का लिस्ट है, लिस्ट ऑफ लेजर्स मौजूद होगा। तो मान लीजिए यहाँ पे हम क्या करते हैं तो आईएमई ग्लोबल बैंक ये जो है इसे हम क्या करते हैं, डिलीट करते हैं। तो हमें कर लेना है, यहाँ पे करना है सेलेक्ट, इसके बाद करना है यहाँ पे डिलीट। जब भी डिलीट करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आएगा। जब भी आप इंटर या यहाँ पे एस में क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ये जो अकाउंट था वो डिलीट हो चुका है, ठीक है। इस तरह दोस्तों आपको जो भी डिलीट करना है, मिस्टर अमर्स अकाउंट को अगर डिलीट करना है यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में अगर आपको डिलीट में क्लिक करना कर देना है और जब भी यहाँ पे इंटर डालेंगे या फिर एस में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं मिस्टर अमर्स अकाउंट यहाँ से डिलीट हो चुका है। तो इस तरह दोस्तों हम आसानी से किसी भी लेजर को हम डिलीट कर सकते हैं। तो चलिए आगे का ऑप्शन में चलते हैं। दोस्तों अगर हमें यहाँ पे स्टॉक ग्रुप को डिलीट करना है तो यहाँ पे हमें कीबोर्ड से प्रेस करना होगा शॉर्टकट कंट्रोल टी। जब भी टी करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ग्रुप्स हैं, स्टॉक ग्रुप्स हैं। अगर हमें इलेक्ट्रॉनिक्स को हमें डिलीट करना है तो यहाँ पे क्या करेंगे, डिलीट में प्रेस करेंगे। तो जब भी प्रेस करेंगे तो यहाँ से डिलीट नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले हमें ये देखना है कि स्टॉक आइटम में जाएंगे तो देखिए हर जितने सारे ग्रुप्स हैं सबके अंदर आइटम्स है। तो तब तक ये डिलीट नहीं होगा जब तक आइटम ग्रुप को हम क्या करेंगे, ब्लैंक नहीं करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं शुगर, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या करेंगे, शुगर को हमें क्या करना होगा, पहले डिलीट करना होगा। यहाँ पे शुगर को यहाँ से कर देते हैं डिलीट, ठीक है। यहाँ पे शुगर डिलीट करेंगे तो हमारा ये जो है फूड, फूड जो ग्रुप है ये अब ब्लैंक है, इसमें कुछ नहीं है। तो आसानी से क्या कर सकते हैं हम, फूड को हम यहाँ पे सिलेक्ट करके हम क्या कर सकते हैं, हम डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे स्टॉक ग्रुप में, यहाँ पे फूड में जाके हमें क्या करना है, यहाँ से डिलीट करना है। जब भी एस करेंगे, इंटर डालेंगे तो ग्रुप डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, ग्रुप भी हम आसानी से डिलीट कर सकते हैं। चलिए आगे का ऑप्शन में चलते हैं। दोस्तों यहाँ पे स्टॉक आइटम जब भी कंट्रोल प्लस आई करेंगे तो यहाँ पे स्टॉक आइटम मौजूद होगा। अब इसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है, फर्नीचर आइटम है, स्टेशनरी आइटम है। दोस्तों जितने स्टेशनरी आइटम्स है सब स्टेशनरी ग्रुप में है, फर्नीचर आइटम्स है वो फर्नीचर के अंदर है, और इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है सब इलेक्ट्रॉनिक्स ग्रुप के अंदर है। अगर आप कोई भी आइटम को यहाँ पे डिलीट करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ से स्टॉक आइटम ऑप्शन को चूज करना होगा। मान लीजिए यहाँ पे ड्रेसिंग टेबल है, ड्रेसिंग टेबल को हम डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिलेक्ट करके हमें करना है डिलीट में क्लिक। जब भी क्लिक करेंगे तो यहाँ से हमें क्या करना है, इंटर या इसमें कर देना है क्लिक। जब भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ड्रेसिंग टेबल यहाँ पे बिल्कुल नहीं है, डिलीट हो चुका है। इसी तरह अगर हमें बेंच को डिलीट करना है तो यहाँ पे हमें कर लेना है सेलेक्ट, इसके बाद हमें करना है यहाँ पे डिलीट। जब भी डिलीट करते हैं तो यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आएगा, डिलीट डायलॉग बॉक्स, इंटर डालना है या फिर एस में क्लिक कर देना है, ठीक है। तो एक एक करके दोस्तों जो भी आइटम हम डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे और डिलीट में प्रेस करेंगे। चलिए आगे का ऑप्शन में चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे कैटेगरी में अगर आप कैटेगरी डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे जीरो स्टॉक कैटेगरी क्रिएशन नहीं है, सब स्टॉक आइटम्स है, तो स्टॉक कैटेगरी क्रिएट करके हम आसानी से डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों चलिए आगे का ऑप्शन में चलते हैं। यहाँ पे यूनिट्स है, ठीक है, यूनिट में क्लिक करके अगर आप दर्जन या डेसीमीटर या फीट या किलोमीटर या पीस, ये सब क्या है दोस्तों, सॉरी ये यूनिट है। एक एक करके अगर हमें जिसको डिलीट करना है तो कर लेना है सेलेक्ट। इसके बाद यहाँ पे नीचे जा करके हमें क्लिक करना है डिलीट बटन में, और जब भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, आसानी से हम डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज का ट्यूटोरियल था दोस्तों जिसमें हमने जाना कि किसी भी ग्रुप, आइटम, लेजर और यूनिट्स को हम किस तरह हम डिलीट करेंगे। इसके साथ साथ आज का ट्यूटोरियल यहीं पर ख़त्म होता है और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, एक दूसरे को साथ शेयर करें और नई यूट्यूब वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो, हमारे बहुत सोशल मीडियाज है, आप कमेंट कर सकते हैं ताकि सॉल्यूशन कर सकूं। धन्यवाद।